वंडरफुल रंग बिरंगी दुनिया, स्वर्ग का मालिक बनना, ये हमारी एम ऑब्जेक्ट है। भले ही आप कितने सालों से ज्ञान में होंगे, हमें भी इकतीस वर्ष हो गए हैं, बत्तीस वर्ष, लेकिन अब उतना ही नज़दीक स्वर्ग के हमें फीलिंग्स लानी है अपनी। बस ऐसा लगे हमको, बाबा कहते बस पहुँचे कि पहुँचे, स्वर्ग आया कि आया, ऐसा फीलिंग में आना चाहिए, सिर्फ स्वमान में नहीं, फीलिंग में आना चाहिए। रंग बिरंगी दुनिया के मालिक बने कि बने, तो बाबा कहते फिर ये दुख के दिन भूल जाएंगे। होगा भी अगर हिसाब किताब, वो भूलने लगेगा, क्योंकि बस अभी पहुँचे कि पहुँचे। तो बाबा ने कहा ऐसी रंग बिरंगी दुनिया का मालिक बनना है तो सदा, ध्यान से सुनेंगे अभी, ये धारणा की पॉइंट आ रही है, जिन्हें स्वर्ग में ऊंचा पद पाना है, सदा इसी खुशी में हर्षित रहो, मुरझाया हुआ नहीं। देखो ये बात ध्यान से सुनने की है, इसमें कुछ मिक्सचर मिलाने का नहीं है। आपके जीवन में भले ही बातें चल रही हों, लेकिन आपको ये पता लग गया है, वर्तमान में तो भगवान मिला ही हुआ है और भविष्य में आप प्रिंस प्रिंसेज बनने वाले हैं। तो ये दोनों बातें कि अभी भगवान मिला है और मैं प्रिंस प्रिंसेज बनने वाली हूँ, ये कलयुग के दिन बहुत थोड़े से रह गए हैं। ठीक है, ये दुख के दिन थोड़े से रह गए, ये परेशानियों के दिन थोड़े से रह गए। जिनका मकान बन रहा होता है नया, भले वो किराए के टूटे फूटे मकान में रह रहे हों, उनको खुशी इस बात की होती है कि अब बस छः महीने में बन जाएगा और फिर अपने मकान में शिफ्ट करेंगे। सेम हैप्पीनेस, वैसे ही खुशी, बस अभी हमारा स्वर्ग बनने वाला है। अब लगे हैं ना पूरी मेहनत से, हाँ, अभी हमारा स्वर्ग बनने वाला है और अब ये पुराना मकान छूटने वाला है। तो इसकी खुशी अंदर पैदा करनी है, तो उसे फील करो। वो फील नहीं होने का कारण जानते हो? उसका कारण है कि अभी निश्चय नहीं हुआ है। दिल को दिमाग ने स्वीकार कर लिया है, लेकिन वो बात दिल में अभी गई नहीं है।
तो इसको बैठ कर के बार बार अपने दिल तक पहुंचाना है। कौन मिला है मुझे, इसलिए रोज हम याद करवा रहे हैं। स्वर्ग में जाने वाली हूँ, देवी बनने वाली हूँ, लक्ष्मी बनने वाली हूँ, ठीक है, नारायण बनने वाला हूँ। आज तो बोला कभी लक्ष्मी कभी नारायण बनेंगे, ठीक है। बाबा ने कहा ज्ञान रत्नों के सागर से जो अविनाशी ज्ञान रत्न प्राप्त हो रहे हैं, फिर ध्यान से सुनना, ज्ञान रत्नों के सागर से जो अविनाशी ज्ञान रत्न प्राप्त हो रहे हैं उनकी वैल्यू रखनी है। ये अंडरलाइन करने की बात है। आपको पीछे कई क्लासेस में सिर्फ एक ही महावाक्य पर अगर बाबा ने कहा, महावाक्य नहीं, उसके भी एक महावाक्य के भी एक पोर्शन पर बाबा ने कहा बाप दादा आपका साथी है, बस इतने पर ही, अगर इतने की भी आप वैल्यू रखते हैं, इतने की वैल्यू कि भगवान ने मुझे कहा, भगवान ने कहा, ठीक है, कि बाप दादा आपका साथी है, बस जो इतने की वैल्यू रख रहे इसको घोट ले, उसको नशा चढ़ जाएगा, भगवान मेरा साथी है। परंतु हम उतनी वैल्यू नहीं रख पाते हैं, इसलिए फिर दूसरी बातें जगह बना लेती हैं। विचार सागर मंथन कर स्वयं में ज्ञान रतन धारण करने, ये देखिए विचार सागर मंथन, दिन भर में देखिए जो विचार सागर मंथन होता है वो इतना पावरफुल नहीं होता, क्योंकि डाइवर्टेड होता है। कर्मों के बीच में कर्म भी करने हैं, फिर विघ्न भी हैं, परेशानियां भी हैं, जिम्मेवारियां भी हैं, तो पूरी शक्ति, पूरी फोकस गहन विचार सागर मंथन पर नहीं हो पाता है। इसीलिए बाबा ने कहा मीठे बच्चे अमृत वेले उठकर विचार सागर मंथन करो। इसलिए अमृत वेले का समय बहुत अच्छा है विचार सागर मंथन के लिए। फिर भले थोड़ी देर उसमें बिंदु में भी बैठो, पर सारा टाइम बिंदु बन के बैठ नहीं सकते, फिर वो निंद्रा में चले जाते हैं। मुख से सदैव ज्ञान रतन निकालने हैं, बस सिर्फ ज्ञान की चर्चाएं करनी है। चुगली निंदा, सच्चाई से बताओ, कोई चुगली निंदा जो करते हैं या करने वालों का साथ देते हैं, सच्चाई से बताओ, बाबा देख रहा आपको, बस लिख दो करते हैं या साथ देते हैं। आज से नहीं करना, ज्ञान रतन निकालने हैं, सिर्फ पत्थर नहीं निकालने। या कड़वा बोल देते किसी को, क्रोध कर देते हैं, सच्चाई से बताओ, सच्चे दिल पर साहेब राजी, ये बताइए। ठीक है, आप लिखिए। याद की यात्रा में रहकर, देखिए इसमें अभी याद की यात्रा में रहकर वाणी को जोहरदार बनाना है। आपकी वाणी में ताकत तब आएगी जब आप याद की यात्रा अच्छी तरह से करोगे, नहीं तो वाणी में ही ताकत नहीं आएगी। ये देखो, सच्चे बच्चे बाबा के स्वीकार कर रहे हैं, लेकिन सच्चे हैं पर कच्चे हैं, इसीलिए तो माया कच्चा खा जाती है। हाँ, बस जब याद कराया तो फिर आज से नहीं करूँगी, इसको भी पक्का करो, आज से नहीं करूँगी तो नहीं करूँगी। प्रतिज्ञा करनी दिल से करनी, नहीं तो अगर दो चार महीने प्रतिज्ञा करते रहे, एक दिन ये भी दिल शिकस्त ना कर दे कि चार महीने तो हो गए प्रतिज्ञा करते हैं, बाबा सुन ही नहीं रहा है, क्योंकि दिल से प्रतिज्ञा नहीं कर रहे हैं। प्रतिज्ञा भी दिल से करनी है, ठीक है। देखो बहुतों में है ना वायरस, ये सुनने का सुनाने का, तो दृढ़ संकल्प लेना होता है इसमें, बाबा के प्यार में वायदा करना है। सिर्फ पॉइंट से परिवर्तन नहीं होगा अभी, पॉजिटिव थिंकिंग से नहीं होगा, सिर्फ पावरफुल थिंकिंग से चेंज होगा अभी। ओके, तो बाबा ने कहा वाणी को याद की यात्रा में रहकर जौहरदार बनाना है। और ये उससे भी होता है जब अंतर्मुखी रहते हैं ना योग में, तो वाणी में ताकत आ जाती है। एक उदाहरण देते हैं, अच्छा लगेगा आपको। जिस प्रकार से बांध के पीछे पानी रोक दिया जाता है, थोड़ा-थोड़ा पानी पहाड़ से आता हुआ जब लाखों गैलन पानी हो जाता है बांध के पीछे, फिर जब बांध का एक दरवाज़ा खोला जाता है तो नहर बन जाती है, दूसरा दरवाज़ा खोला जाता है तो बिजली बन जाती है, और वही पानी जो व्यर्थ जा रहा था सैकड़ों हेक्टेयर ज़मीन को, लाखों हेक्टेयर ज़मीन को सींचता है, बिजली बनाता है, दूसरे के जीवन में प्रकाश लाता है। ठीक ऐसे ही जो अपनी वाणी को संचित कर लेते हैं, जो अपने संकल्पों को संचित कर लेते हैं, दृढ़ता के बांध के पीछे रोक लेते हैं, जब उनके शब्द निकलते हैं, फिर जब उनके संकल्प मस्तक छोड़ते हैं, फिर वो कहीं प्रकाश फैलाते जाते हैं, कहीं हरियाली फैलाते जाते हैं। वरदान है पुरानी देह और दुनिया को भूलने वाले, पुरानी देह और दुनिया को भूलने वाले बाप दादा के दिल तख्त नशीन भव। ध्यान से सुनना और प्रतिज्ञा करना। सीधे बैठो, अब ये टाइप करना बंद करो, एक मिनट के लिए टाइप करना बंद करो। महावाक्य अब इतने अच्छे चल रहे, हो गया, अब टाइप का काम बंद करो। पुरानी देह, ध्यान से सुनो, इसको ध्यान से नहीं सुना तो ये रोज सुनते रहो, चाहे कुछ भी नहीं होगा, परिवर्तन ही नहीं होगा, शिकायतें ही बनी रहेंगी। पुरानी देह और पुरानी दुनिया को, इसको सुनिए क्या कह रहा है भगवान। पुरानी देह यानी मैं फलाना हूँ, मैं फलानी हूँ, ये चेतना भी डिलीट करते जाना है। पुरानी देह और दुनिया को भूलने वाले, दुनिया को भूलना है। कौन क्या करता है क्या नहीं करता है, इस संसार को भूलना है। मीठी आत्माओं, इसको भूलेंगे तभी घर चल पाएंगे, तभी बाप दादा के दिल पर बैठ पाएंगे। साफ सुन लो, जो दुनिया को भूलेंगे नहीं वो बाबा के दिल पर बैठेंगे नहीं। जो दिल पर नहीं बैठेंगे वो विश्व के राज्य तखत पर भी नहीं बैठेंगे। बाबा ने कहा संगम युगी श्रेष्ठ आत्माओं का स्थान है ही बाप दादा का दिल तखत। कितना मीठा महावाक्य है, इसको मिठास में लेंगे तो दिल में लगेगा तीर की तरह मीठा। संगम योगी श्रेष्ठ आत्माओं का स्थान है ही बाप दादा का दिल तखत। कल सवेरे का अमृत वेला यहीं से आरंभ करेंगे, बाबा के दिल तखत से। ऐसा तखत सारे कल्प में नहीं मिल सकता, बाद में पछताना आना पड़े है आत्माओं। देहधारियों के दिलों पे बैठने का हम बहुत प्रयास करते या उन्हें दिलों में बिठाते। ऐसा तखत भगवान तुम्हें दिल में बिठा रहा।
इसको धीरे धीरे अंदर जाने दो। भगवान दिल में बिठा रहा ऐसा तखत, भगवान के दिल पे बैठने वाला तखत सारे कल्प में नहीं मिलेगा। विश्व के राज्य का व स्टेट के राज्य का तखत तो मिलता रहेगा, लेकिन यह तखत नहीं मिलेगा। यह इतना विशाल तखत है जो चलो फिरो खाओ सो, लेकिन सदा तखत नशीन रह सकते हो। जो बच्चे सदा बाप दादा के दिल तख्त नशीन रहते हैं, जो बाबा के दिल तख्त नशीन रहते हैं, वे इस पुरानी देह और देह की दुनिया से विस्मृत रहते हैं। इसे देखते हुए भी नहीं देखते हैं। इसे ये है अंडरलाइन करने की बात, एक दिल तखत, एक पुरानी दुनिया को देखते भी देखना नहीं है। कौन क्या कर रहा, ध्यान से सुनिएगा। परिवारों में भी रहते हो, परिवारों में भी रहते, भले ही थोड़ा धीरे शब्द बोलना तो नहीं चाहिए, लेकिन चलो एकदम नहीं तो हफ्ते का लक्ष्य रखा हुआ है ना हमने, मोह मुक्त का लक्ष्य रखा है, व्यर्थ मुक्त का लक्ष्य रखा हुआ है, क्रोध मुक्त का। तो ऐसे ही संकल्प दृढ़ लेते चलो, हफ्ते हफ्ते का प्रोग्राम बनाते चलेंगे कि मुझे किसी के कर्म देखने नहीं है। ध्यान जाएगा, फिर आदत गंदी पड़ी हुई है, लेकिन फिर खींच लेना है उसको, फिर जाएगा, फिर खींच लेना है, तेजी से खींच लेना है, लेकिन संकल्प करते जाना है अब मैं कुछ नहीं देखूंगी, किसी आत्मा के पार्ट को देखकर चिंतन नहीं करो अपने पार्ट पर, और फिर बस आपसे संबंधित जो पार्ट है बाबा आपको दे देगा, समझा देगा कि निमित्त ये तुम्हें सोचना है। बाबा आपको समझ दे देगा, ध्यान दीजिएगा, आपको अपनी बुद्धि से सोचने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। इसलिए देखते हुए भी नहीं देखो, इसके बहुत फायदे होंगे, बहुत सुंदर याद हो जाएगी, बहुत हल्का मन हो जाएगा, लगातार हल्का रहेगा। ठीक है, तो ये प्रतिज्ञा करो कल अभी से। बुद्धि में भी जो फाइल पड़ी है ना, गंदी फाइल, किसी के पुरानी वीडियोस, वो भी नहीं देखनी है, वो भी नहीं देखनी। स्लोगन है, प्रतिज्ञा करो, चलो किसी को नहीं देखेंगे। जब देखोगे नहीं तो सोचोगे नहीं, सोचोगे नहीं तो वर्णन नहीं करोगे। आंखों में पड़ गया तो एकदम डिलीट कर देना है। व्हाट्सएप पर मैसेज फालतू आ जाते हैं, डिलीट कर देते हैं।
डिलीट कर देते हैं, बस डिलीट कर दो। अगर घुस भी गई कोई बात एक सेकंड के लिए, इमीडिएटली डिलीट करो। रखा रहा तो कभी ना कभी खुल जाएगा, फिर वो फिर देख लोगे, फिर संकल्प चलेगा। ओके, स्लोगन है, हद के नाम मान शान के पीछे दौड़ लगाना, अर्थात परछाई के पीछे पड़ना। बड़ी सूक्ष्म बात है ये। हद के नाम मान, मेरे तरफ देखते क्यों नहीं लोग, मुझे सम्मान क्यों नहीं करते, मैं इतने अच्छे काम करता हूँ फिर भी मुझे क्यों thank you नहीं करते, सारी ज़िंदगी मैंने इनका किया है, ये थोड़ा सा तो एहसान माने। परिवार वालों में बहुत हो जाता है ये, होता तो सभी में है, लेकिन मेरे बच्चे ने ऐसा किया, सारी ज़िंदगी हो गई उसके लिए करते हुए, वो मुझे नहीं देखता। कोई शिकायत नहीं, तुम्हारा बच्चा, तुम्हारा पति सब बाबा है अभी, ठीक है। अब कल का अमृत वेला शुरू करेंगे बाबा के दिल तख्त नशीन से, इसी स्वमान से खुद ही तपोवन से कमेंट्री शुरू हो उससे पहले ही बाबा के दिल तख्त पर बैठे हुए मिलना। दिल तख्त पर बैठी हूँ। और बाबा ने क्या कहा, इतना बड़ा तख्त है, इस पे घूमो फिरो, यानी खूब आनंद लो, इतना बड़ा दिल है बाबा का, ठीक है। और किसी से नाम मान शान नहीं मांगो, भिखारी नहीं बनो। बाबा दे रहा है ना। एक बाबा ने मीठे बच्चे कहा, बस बहुत है, बहुत है। एक मीठे बच्चे कह दिया बाबा ने, है ना। तो जाते जाते आपको आज, आज जाते जाते, अभी कोई परमधाम नहीं जा रहे आज, वैसे गारंटी भी नहीं है, लेकिन प्रोग्राम नहीं है ऐसा जाने का। तो अभी आज के लिए जाते जाते आपको मैं एक बहुत मीठी सी बात सुना देता हूँ। बहुत मीठी सी बात है, इतनी मीठी अगर इसको रिपीट करते रहे तो आपकी रात्रि बहुत अच्छी जाएगी। चलिए सुनेंगे ध्यान से।
वो क्या क्या बाप दादा को तो हर एक बच्चा
तुम्हें कह रहा है वो बाप दादा को हर एक बच्चा।
दिल में समाया
वाह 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 वाह, क्या कहा, सुना क्या हे आत्माओं?
बाप दादा को तो हर एक बच्चा दिल में समाया
सारे दुख भूल जाना आज, सारे दुख भूल जाओ। किसी और ने दिल में बिठाया हो या ना बिठाया, चाहे कोई नफरत करता हो, चाहे चुगली करता हो, तुम्हारे को सम्मान नहीं देता हो, भगवान सम्मान दे रहा है और ये सभी को दे रहा है। देखो,
चाहे कहाँ भी रहते,
हाँ, कानपुर में हो या इलाहाबाद में,
देश में या विदेश में,
हम्म,
लेकिन दिलाराम के दिल में समाया
कनाडा वालों को भी देख रहा है, वाह, कनाडा वालों को भी देख रहा है, यूएस वालों को भी, मॉरिशस वालों को भी, सभी को देख रहा है बाबा। देखो,
देश में या विदेश में,
हम्म,
लेकिन दिलाराम के दिल में समाया।
अब ये बताइए और क्या चाहिए, इससे बड़ा और नशा क्या है? चाहे और कुछ नहीं आपके पास, चाहे आपकी ज़िंदगी में और कुछ ठीक नहीं चल रहा, कोई बात नहीं, भगवान मिला है, उससे अच्छी कोई बात है ही नहीं है। ठीक है, चलो ऐसा बाबा के प्यार में डूबे हुए और बाबा को गुड नाइट करना है। ओम शांति, ओम शांति।